नमस्कार दोस्तों, आज जो अपडेट मैं देने जा रहा हूं वो अपडेट है टेक्सटाइल इंडस्ट्री से और आपको पता है कॉटन इंडस्ट्री से। अब अगर आप हाल फिलहाल में देखोगे तो एशियन कंट्री में जो इन्फ्लेशन है उसकी देखिएगा, जो एक वो नहीं होती एक, एक फियर, वो देखने को मिल रहा है, क्योंकि कई सारी एशियन कोई कई सारी डेवलपिंग कंट्री ऐसी कगार पे आ गई है कि वो डेप्ट डिफॉल्ट कर रही हैं। मैं श्रीलंका की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अदर कंट्रीज की भी बात कर रहा हूं। लाइक अगर आप छोटी कंट्री देखोगे एशिया में तो वो कहीं ना कहीं देखिएगा प्रॉब्लम में आ रही है, उतनी कंफर्टेबल, अ, सिचुएशन में नहीं है जितनी वो दो साल पहले या डेढ़ साल पहले थी। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि back to back hit back hit देखने को मिल रहा है इंटरनेशनल मार्केट में। डेवलप कंट्री भी परेशान है, तो डेवलपिंग तो आपको पता ही है किस तरीके से प्रॉब्लम में आती है। तो यहां पर जो सेक्टर है उसमें देखिएगा मैन्युफैक्चरिंग अगर कम होती है तो आपको पता है आउटपुट या फिर सप्लाई चेन डिस्टर्ब होगी। सप्लाई चेन डिस्टर्ब होगी तो प्राइस बढ़ते हैं। प्राइस बढ़ना देखिएगा मार्केट के लिए अच्छा भी है, लेकिन प्राइस अगर एक्सट्रीमली बियॉन्ड द लिमिट जाके अगर बढ़ जाते हैं तो वो सीधा डिमांड को हिट करता है। यही एक पर्टिकुलर सिनेरियो टेक्सटाइल में देखने को मिल रहा है कि प्राइस इतने ज्यादा इंटरनेशनल मार्केट में हिट हो रहे हैं कि बायर्स अभी देखिएगा खरीदना ही नहीं चाहते हैं चीजों को। तो आप देख सकते हैं soaring cotton prices, textile exporter left high and dry. तो आप समझ सकते हो कि कॉन्टिन्यू यहां पे अगर आप देखेंगे तो प्राइस अप होते चले जा रहे हैं। 90,000 मार्क पर कैंडी हो चुका है। इसमें अगर आप देखेंगे तो एक कैंडी में 356 केजी आपको देखने को मिलते हैं since Feb 2021 when an import duty was raised, local cotton have also exceeded global rate by as much as 1500 to 2000 per quintal. तो आप समझ सकते हैं कि यहां पर पहले तो चीज हो रही है कि डिस्टर्बेंस हो रही है, सेकंड चीज टैक्सेस देखिएगा, और थर्ड वन प्राइस देखिएगा। एक परसेंट अगर देखिएगा इनपुट कॉस्ट बढ़ रही है तो दस परसेंट प्राइस का इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। तो अगर इस तरीके से प्राइस बढ़ेंगे तो इंटरनेशनल मार्केट में जो बायर होगा वो वेट करेगा, और वेट करेगा तो आपको पता है कि डिमांड कम होगी। तो वो चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आपको अदर सेक्टर में देखने को मिलता है कि प्राइस एक लिमिट तक बढ़े तो वो चीज देखिएगा मार्केट हजम कर लेता है, वहां पे आपको चीजें बेटर होते हुए देखने को मिलती हैं। लेकिन एक लिमिट के बाद भी बढ़ता रहे, यानी कि आप किसी भी पेन का प्राइस जिसका तीन रुपया होगा तो उसका देखिएगा चार दे दोगे, पांच दे दोगे, छह दे दोगे, लेकिन आप अचानक से अट्ठारह रुपए उस पेन का प्राइस देने लगोगे, ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे आप वेट एंड वॉच करोगे। तो ऐसे ही कुछ प्रॉब्लम देखिएगा यहां पर देखने को मिल रही है। High cotton prices a big worry for the textile industry, क्योंकि कॉन्टिन्यू यहां पे पर डे बेसिस पे प्राइस बढ़ रहे हैं इंटरनेशनल मार्केट में।
तो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि spiraling cotton prices reduce arrivals in the spot market has dented processing at ginning units and squeezed availability with the garment. तो आपको समझ में आता है कि जब हर पर्टिकुलर इंसान क्या करता है, अपने मार्जिन के हिसाब से किसी प्रोडक्ट को बनाता है। अगर उसे प्रोडक्ट में मार्जिन नहीं मिलेगा तो वो क्या करेगा, उस प्रोडक्ट को थोड़ा सा कम कर देगा, थोड़े समय के लिए बंद भी कर सकता है। इससे क्या होता है कि मार्केट में उसकी डिमांड काफ़ी हाई बन जाती है और फिर वो प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करना शुरू करता है। तो सेम सिनेरियो यहाँ पे देखने को मिल रही है कि अब जो प्रोड्यूसर हैं, जो मैन्युफैक्चरर हैं, उनको इनपुट कॉस्ट इतनी ज़्यादा हाई होते हुए देखने को मिल रही है। तो एक तो वो प्राइस इंक्रीज करते चले जा रहे हैं जिससे डिमांड हिट हो रही है, और दूसरी चीज़ अगर वो इस पर्टिकुलर चीज़ को रोकते हैं तो आगे चल के और डिस्टर्बेंस मार्केट में देखने को मिलेगी। तो अब इसीलिए टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काफ़ी लोगों की जॉब भी जाते हुए देखने को मिल रही है। Worried about losing viability and increasing the competition in the global market. High cotton price estimate of lower output have left textile and garment unit concerned about the cancellation of the order from the traditional buyers. अगर आप देखेंगे जो ट्रेडिशनल बायर्स हैं उनके ऑर्डर जो हैं वो कैंसिल भी हो सकते हैं, क्योंकि कॉन्टिन्यू यहाँ पे प्राइस क्या हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कॉम्पिटिटर कौन है, बांग्लादेश, वियतनाम, चाइना। अगर ये कंपैरेटिवली इजी देंगे, सस्ता देंगे, तो आपको पता है कि तुरंत यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरर है या फिर जो इंपोर्टर है वो स्विच भी हो जाएगा। तो हमें सब कुछ देखते हुए चलना होगा और यही एक सबसे बड़ा वरी है कि लगातार किसी भी चीज़ के प्राइस बढ़ना is a difficult task to manage. यानी कि आप हर चीज़ को अगर कॉन्टिन्यू बेसिस पे वो बढ़ रही है तो उसे मैनेज करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो ऐसा ही कुछ कहना है, देखिएगा, a manufacturer of sheeting and flannel fabric supplier of my raw material which is has, has yarn has dropped by around 50% across the sector the spike in the cotton and yarn prices. तो आप समझ सकते हैं कि जो सप्लाई है उस पर काफ़ी बड़ा हिट हुआ है क्योंकि प्राइजेस लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं यहाँ पे। तो इसका इम्पैक्ट अभी इस क्वार्टर में तो देखने को नहीं मिलेगा, इस क्वार्टर में तो रिजल्ट अच्छे ही आएंगे, लेकिन इसका इम्पैक्ट आपको अपकमिंग क्वार्टर में देखने को मिल सकता है क्योंकि अभी क्रूड ऑयल के प्राइजेस लग नहीं रहा कि कम होंगे। दूसरी चीज़ आपको पता है कि जब तक क्रूड ऑयल प्राइजेस नहीं कम होंगे तो इन्फ्लेशन नहीं कम होगा, इन्फ्लेशन नहीं कम होगा तो आपको पता है कि कई सारे मैन्युफैक्चरर भी डिस्टर्ब हैं, तो वहाँ से भी जो आप चीज़ें यूटिलाइज होती हैं कॉटन में वो भी चीज़ें आपको महंगी मिलेंगी। तो इसमें आप बड़े नाम भी जानते हैं, चाइना हो गया, रशिया हो गया, अमेरिका हो गया, तो ये सारी कंट्री देखिएगा अभी दिक्कत में है और जब तक दिक्कत बनी रहेगी तब तक प्राइस बढ़ते रहेंगे। तो इसलिए थोड़ा सा कंसर्न रहिएगा। जो आपके पास टेक्सटाइल के स्टॉक हैं वो बहुत ही अच्छे हैं, अभी मैं आपको दिखा भी देता हूँ उनके रिजल्ट कैसे हैं, उनका पास्ट रिकॉर्ड कैसा है। लेकिन अगर आप वेट एंड वॉच करोगे तो आपको बहुत अच्छे रिटर्न मिलेंगे, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा सा पेन आपको देखने को मिल सकता है अगले क्वार्टर तक। तो यहाँ पे बात करेंगे ट्राइडेंट की, जिनके रिजल्ट की डेट अभी तक नहीं आई है।
जैसे ही डेट आएगी तो आपको पता है रिजल्ट अच्छे ही आएंगे, फार बेटर आएंगे। इनपुट कॉस्ट को देखना है कि इनपुट कॉस्ट कितनी बड़ी है, एक्सपेंसेस कितने बढ़े हैं। लाइक आप अट्ठारह हज़ार का प्रॉफिट कर रहे थे और आपने देखिएगा सोलह हज़ार का क्या कर रहे थे, एक्सपेंस कर रहे थे, लेकिन अगर आप अट्ठारह हज़ार का प्रॉफिट कर रहे थे और अगर आप सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये क्या कर रहे हैं, आप लगातार क्या कर रहे हैं, एक्सपेंड कर रहे हैं, तो वो मार्जिन कम होते हुए देखने मिलता है, जो आगे चल के लॉन्ग टर्म में इंपैक्ट करता है, हिट करता है। और चार पाँच हज़ार करोड़ की कंपनी देखिए आज अट्ठाईस हज़ार करोड़ के आसपास आ चुकी है, कॉन्टिन्यू सस्टेनेबल है, स्टॉक पी भी देखिएगा काफ़ी एडजस्ट हुआ है, डिविडेंड भी अच्छा देते हैं, आर ओ सी भी अच्छा है, आर ओ बी अच्छा है। और अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट का पास्ट रिकॉर्ड मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नेट प्रॉफिट हमेशा से इनके अच्छे आ रहे हैं, पिछले दो साल से ट्रैक रिकॉर्ड बना रखा है कि कंटिन्यू हमेशा देखिएगा प्रॉफिट अच्छे ही आए। होप सो ये भी होगा कि इस बार भी रिजल्ट अच्छे आएंगे, लेकिन अभी तक एक चीज़ बस दिक्कत आ रही है कि यहाँ पे वॉल्यूम नहीं आ रहे। तो जब तक वॉल्यूम नहीं आएंगे तो वो मोमेंटम जो आपको देखने को मिलता था दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस परसेंट का, वो अभी आता हुआ थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना पड़ सकता है, क्योंकि अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये जो वॉल्यूम आते हैं वो आपको इतने दिनों में देखने को नहीं मिल रहा है। मैं आपको कई तरीके का डेटा दिखा सकता हूँ यहाँ पे, लेकिन वॉल्यूम अभी तो उस तरीके के देखने को नहीं मिलते। तो जैसे वॉल्यूम आएंगे वैसे आपको तुरंत देखिएगा 59 लेवल पे फोकस करना है, वहां से ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक पे मोमेंटम आएगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.